आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
देखो क्वेश्चन में कहा गया the distance between two cities. देखो एम और एन दो सिटीज हमारे पास, उनके बीच का डिस्टेंस कितना है, 569 किलोमीटर है। A train from city M at 8 A M travels toward city N at 53 kilometre per hour, ठीक है। Another train start from city N at 9 A M and travel toward city M at 76 kilometre per hour. At what time will the train meet? तो वो ट्रेन आपस में किस टाइम पर मिलेंगी, वो टाइम हमसे पूछा गया है क्वेश्चन में। तो देखो दो सिटीज है हमारे पास, एक तो एम सिटी है और एक एन सिटीज है। उनके बीच में जो डिस्टेंस हमें बताया गया वो कितना बताया गया, 569 किलोमीटर का डिस्टेंस बताया गया। अगर एम और एन की बात करें तो 569 किलोमीटर का डिस्टेंस है। तो कह रहा है कि एम सिटी से तो जो है ए ट्रेन चलती है हमारे पास, ए ट्रेन चलती है और वो एन की तरफ जाती है, इसकी स्पीड 53 किलोमीटर पर आवर है। और इस साइड से हमारे पास एन सिटी से बी ट्रेन चलती है जो कि इस साइड आ रही है, एम की साइड आ रही है, इसकी स्पीड कितनी है हमारे पास 76 किलोमीटर पर आवर है, ठीक है। ये ट्रेन जो है वो 8 ए एम पर चलना शुरू करती है और ये ट्रेन जो है 9 ए एम पर चलना शुरू करती है। तो वो कितने टाइम के बाद, वो किस टाइम पर आपस में मिलेंगी, वो हमसे क्वेश्चन में पूछा गया है। देखो तो सबसे पहले जो ए ट्रेन है ये जब तक बी ट्रेन चलेगी तब तक 53 किलोमीटर डिस्टेंस ट्रेवल कर लेगी, क्योंकि इसकी स्पीड कितनी है 53 किलोमीटर पर आवर, एक घंटे में 53 किलोमीटर चलती है। तो ये यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस ट्रेवल कर लेगी। कितना डिस्टेंस ट्रेवल कर लिया इसने, देखो ये 53 किलोमीटर हो गया। तो यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस कितना हो जाएगा, रिमेनिंग डिस्टेंस की बात कर लेते हैं। Remaining distance between train A and B at 9 A M, remaining distance between A and B at, at 9 A M. देखो जब 9 बजेंगे तब उनके बीच में कितना डिस्टेंस होगा उसकी बात करेंगे। At 9 A M is equal to, देखो टोटल 569 किलोमीटर था, उसमें से 53 कम हो गया तो कितना बच गया, पाँच, फाइव सिक्स नाइन में से 53 माइनस कर देंगे, जब सिक्स, 53 माइनस करेंगे तो 516 बचेगा हमारे पास। तो डिस्टेंस हमारे पास 516 आ गया। अगर बात करें स्पीड, देखो जब वो, अब हमें टाइम फाइंड आउट करना है कितने टाइम के बाद वो मिलेंगी, तो वो टाइम कैसे फाइंड आउट करेंगे, time is equal to distance upon speed होता है। अगर बात करें डिस्टेंस की तो डिस्टेंस कितना आ गया, 516 किलोमीटर आ गया। स्पीड की बात करेंगे तो देखो जब अपोजिट साइड्स में ट्रेन चलती है तो स्पीड ऐड होती है, तो 53 प्लस 76 दोनों को ऐड कर देंगे प्लस 76। तो यहाँ से हम कह सकते हैं 516 डिवाइड बाई 53 प्लस 76 को ऐड करेंगे तो हमारे पास 129 आएगा। देखो अगर 129 आएगा तो देखो 129 से 516 फोर टाइम्स पूरा पूरा कट जाएगा, तो टाइम हमारे पास 4 आवर आ गया, मतलब 4 आवर के बाद वो मिलेंगे आपस में। अब देखो 9 बजे उन्होंने चलना शुरू किया था, उसमें अगर हम 4 आवर ऐड कर देते हैं तो कितनी बजे मिलेंगी, 1 बजे, 1 पी एम पर वो मीट करेंगे। तो हमारा आंसर कितना हो जाएगा, 1 पी एम, जो कि सेकंड ऑप्शन में गिवन है। देखो 1 P M, so option 2 will be correct answer to this question. Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।